अब जनता को क्या दिखाना है? परिवार को तो अब कुछ बता ही नहीं रहे हैं, जनता को दिखाना चाह रहे हैं। चार आदमी पांच आदमी इसमें वारदात में हैं, को मालूम है कि mukesh sahani का घर कहाँ है, कौन रहता है, क्या रहा है। अपराधी घुस रहा है तो उसका हिम्मत देखिए, जो जो छुरे से मारा गया वो छुरा कहाँ है? इतना ही अगर वो सच आदमी है, सच है तो बताता। अगर कागज बक्से से निकला जो कि पुलिस के कस्टडी में था, वो बाहर कैसे आया? बयान जारी करने के पहले परिवार के किसी सदस्य को कॉन्फिडेंस में नहीं लिया गया। इन्वेस्टिगेशन पुलिस मुद्दे को भटकाने की कोशिश तो नहीं कर रही है। जिन लोगों ने हत्या की पंद्रह की रात में, क्या उसी उसी गिरोह के लोग थे? mukesh sahani जी हैं, वो एक समाज के बहुत बड़े नेता हैं, बिहार के बड़े नेता हैं। पचास हजार और लाख रुपए पर कोई आदमी इस तरह से बेरहमी से मारेगा? हम लोगों को थोड़ा संदेह हो रहा है, कहीं कुछ माने इसको भटकाने की कोशिश तो नहीं की जा रही है। जो पूरा षड्यंत्र है, कागज अगर बक्से से मिला, जो बक्सा पुलिस के पोजीशन में, पुलिस ने उसको रिकवर किया तालाब से, वो बंद था, उसका ताला खोला पुलिस ने, वो मीडिया के पास कैसे पहुंचा?
नमस्कार, The India Top देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ बिरजू सिंह। वीआईपी सुप्रीमो mukesh sahani के पिता jitan sahani ह'त्याकां'ड मामले में पुलिस ने अपने तौर तरीके से है जांच पूरी कर ली। पुलिस ने बताया कि काजिम अंसारी वो शख्स जिससे लेन देन हुई थी, जिसके कारण काजिम ने jitan sahani की हत्या कर दी। लेकिन पुलिस की कार्यशैली और पूरी जांच पर mukesh sahani और उनके परिवार की तरफ से बड़ा सवाल खड़ा कर दिया गया और कहा गया कि इस मामले को गलत दिशा में ले जाया जा रहा है, जबकि और बहुत सारे लोग हैं। सीसीटीवी फुटेज, पेन ड्राइव दिया गया, बिहार पुलिस के मुखिया डीजीपी को पत्र लिखा गया और आग्रह किया गया कि इस मामले की विस्तार से जांच की जाए। अब सवाल है कि कहाँ चूक हुई, कहाँ गड़बड़ी हुई, कौन कर रहा है, और इन तमाम चीज़ों को समझना है तो कानून के जो जिनका एक प्रशासनिक लंबा अनुभव रहा है उनसे जानना बेहद जरूरी है। मेरे साथ वीआईपी पार्टी के राष्ट्रीय सचिव और प्रशासनिक लंबा अनुभव रहा है पूर्व आईपीएस BKSingh जी, आप तो प्रशासन के साथ एक लंबा काम किया आपने, इस पूरे मामले को लेकर आप भी बहुत करीब से देख रहे हैं, आप कहाँ देख पा रहे हैं बिहार पुलिस की जो जांच रिपोर्ट आई है, कहा गया काजिम दोषी है, काजिम ने हत्या की है।
देखिए, ये जो केस हुआ है, ये सोची समझी साजिश, साजिश के तहत इसको कि अंग्रेजी में कोल्ड ब्लडेड निर्मम हत्या की गई है। पूरा परिवार दुखी है, ठीक है, जिस तरह से हत्या हुई पूरा परिवार दुखी है। और हम लोगों को पुलिस से कोई परेशानी नहीं थी, पुलिस अपना काम कर रही है, ठीक है। लेकिन जब दरभंगा के एसपी साहब ने बयान जारी किया, बड़े अफसोस की बात है कि बयान जारी करने के पहले परिवार के किसी सदस्य को कॉन्फिडेंस में नहीं लिया गया। इन्वेस्टिगेशन में क्या हो रहा है, नहीं हो रहा है, किसी ने बताने की ज़रूरत नहीं समझी। जबकि अमूमन ऐसा होता है कि पुलिस जो है, जो विक्टिम होता है उसके परिवार को कॉन्फिडेंस में रखती है, उसको बताते रहती है कि हम लोग यहाँ तक पहुँच गए, हम लोग यहाँ तक पहुँच गए।
जब उन्होंने बयान दिया तो बयान सुन के दो चीज़ें जो आई, जिससे कि थोड़ा सा पुलिस के कार्यशैली पर डाउट होना शुरू हुआ। पहली चीज़ कि जब पुलिस कुछ सेलेक्टिव लीक करती है, माने कुछ चीज़ों को चुपचाप किसी थर्ड पार्टी को दे देती है, मीडिया को दे देती है कि इसको छापो, इसको निकालो। इस केस में ऐसा हुआ, एक कागज मीडिया में चल रहा है, ठीक है, तो कागज अगर बक्से से मिला, जो बक्सा पुलिस के पोजीशन में, पुलिस ने उसको रिकवर किया तालाब से, वो बंद था, उसका ताला खोला पुलिस ने, वो मीडिया के पास कैसे पहुंचा? ठीक है, इसकी जांच होनी चाहिए, क्यों दिया गया, इसके पीछे मंशा क्या थी। दूसरे कि जब पुलिस मृतक के चरित्र पर कुछ उल्टी सीधी बातें करती है, डाउट होता है कि कहीं पुलिस मुद्दे को भटकाने की कोशिश तो नहीं कर रही है। अफसोस की बात यह है कि इन सब चीज़ों को करके पुलिस की साख तो, माने पुलिस अपना साख बचाने की कोशिश करेगी, लेकिन आप मृतक और मृतक के परिवार के साख की तो बात सोचिए। आप अपनी साख तो सोच रहे हैं, आपने प्रेस मीडिया में कुछ दे दिया, ठीक है, कच्चा पक्का चीज़, इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं हुआ है। अमूमन मीडिया में ही एक सीसीटीवी फुटेज चल रहा है, जो मृतक का घर है, घर के साथ ही एक दूसरा घर है जिसमें सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ है। उस कैमरे का एक कहा जा रहा है कि 10 तारीख का ये फीड है, फीड है रात को दस साढ़े दस बजे, जिसमें कि साफ देखा जा रहा है कि अचानक जो है ना 10-15 लोग मृतक के घर के पास इकट्ठे हो जाते हैं, उनके हाथ में लाठी भी है, और कुछ समय के बाद 10-15 मिनट के बाद वो लोग अचानक देखा जा रहा है कि वो वहां से निकल रहे हैं। तो इस बिंदु को भी तो देखा जाए, वो कौन लोग थे, किस लिए आए थे, क्या जिन लोगों ने हत्या की 15 की रात में, क्या उसी, उसी गिरोह के लोग थे, क्या उन्हीं से संबंधित लोग थे, क्या वही चीज़ आगे बढ़ा? ठीक है, 10 तारीख को हत्या क्यों नहीं हुई, ये बहुत सारा सवाल है। दूसरी चीज़ की जो हमने कागज वाली बात कही कि अगर कागज बक्से से निकला जो कि पुलिस के कस्टडी में था, वो बाहर कैसे आया, किसने दिया, देने के पीछे मंशा क्या थी? और दूसरी चीज़ कि अगर कागज बक्से में नहीं मिला तो वो कागज प्रेस में क्यों दिया जा रहा है? अगर किसी ए, मतलब कि प्राइवेट आदमी के हाथ में था वो कागज, तो वो, वो प्रेस में क्यों दे रहा है? ठीक है, इसमें अनुसंधान करने की जरूरत है। तीसरी चीज, अभी आपने एक अपराधी को पकड़ा है, जो एसपी साहब ने बयान दिया उसमें कहा कि एक अपराधी पकड़ा गया है। सीसीटीवी फुटेज जो मिला है 16 तारीख को, उसमें कहा जा रहा है कि 4-5 लोग हैं। जब तक आप सारे लोगों को नहीं पकड़ लेते हैं आप कैसे पता चलेगा? आपने कैसे एक आदमी की बात को आप आ, मान के चल रहे हैं कि जो बोल रहा है सच बोल रहा है, जबकि फैक्ट ये है कि उस आदमी से अभी ये नहीं पता कर पाए हैं कि जो जो छुरे से मारा गया वो छुरा कहाँ है। इतना ही अगर वो सच आदमी है, सच है तो बताता छुरा कहाँ है। और आपने एक आदमी के पकड़ने के बाद सारा बयान दे दिया, लगा जैसे कि केस ही खुल गया। मान लीजिए कि कल को और भी जो लोग जो उस वारदात में शामिल थे वो पकड़े जाते हैं और वो दूसरी कहानी बता देते हैं कि मारने का कारण कुछ और था, तो फिर पुलिस क्या करेगी? पुलिस के पास क्या रह जाएगा? क्या पुलिस अपनी जो कहानी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस बताई है उसी को ज़बरदस्ती लेके चलेगी या फिर नए तथ्यों को बताएगी जनता को? तो ये सारी चीज़ें हैं। आ, अब कल एडी एडीजीपी साहब ने पटना में प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, ठीक है, सुन के दुख लगा कि वो सीनियर ऑफिसर हैं, उनको तो चाहिए कि जो कमियां रह गई है, जो हम लोगों ने इंडिकेट किया, उन चीज़ों पर भी बोलें। जो एसपी साहब ने कहा कहा उसको यहाँ रट दिया। अब जनता को क्या दिखाना है? परिवार को तो अब कुछ बता ही नहीं रहे हैं, जनता को दिखाना चाह रहे हैं कि हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया। आपने तो एक मुलजिम को पकड़ा, अभी तो चार मुलजिम पकड़े जाने बाकी हैं। अभी जो वारदात में जो छुरा है उसको प्राप्त करना बाकी है, ठीक है। आपको एविडेंसेज जो हैं, एफएसएल का रिपोर्ट एक दिन में नहीं आ जाता है, उसको मैच करना बाकी है। अभी तो अंदाजा है। आपने कहा कि नाखून में ये मिला है, शर्ट पे ये मिला है, भाई उसको ब्लड से मैच किया जाएगा। अगर मृतक का जो ब्लड ग्रुप है सेम मारने वाले के कपड़े पे मिलता है तो टैली हो गया, ठीक है। तो लेकिन इसमें वक्त लगता है। क्या इसकी रिपोर्ट आ गई है? आ, आप बयान पहले देने लगे, मान लीजिए कल को ब्लड किसी और का हुआ तो क्या करेंगे आप? तो हम लोगों के कहने का मुद्दा है कि हम लोग सीनियर ऑफिसर के पास इसलिए गए कि वो उनके जो मातहत हैं, जिन जहां गलती कर रहे हैं या जिन चीज़ों को छोड़ दिए हैं, मान लीजिए पांच चीज़ करना है, पांच में तीन हुआ है, दो बाकी है, उसको कर लें, ठीक है। जनता के बीच आने की और हड़बड़ी क्या है कि फटाफट फटाफट कुछ भी आया हाथ में बता दिया।
एक सवाल वो भी, चूंकि आप आईपीएस लंबे वक्त तक रहे हैं, प्रशासनिक का एक लंबा अनुभव है, जो घटनास्थल से एविडेंस बरामद किए गए, क्या जांच पूरी नहीं हुई उस चीज़ को सार्वजनिक कर देना, जिसकी चर्चा अभी कर रहे हैं कि जो कागज़ चिट्ठी जो है दी गई, जिस आधार पर मीडिया में खबरें चल रही हैं कि पैसे के लेन देन का मामला था, वो लीगल है, सही है, वो सार्वजनिक कर देना उस चीज़ों को, चूँकि सार्वजनिक हुआ तो प्रशासन ने की, पुलिस ने किया।
देखिए, मेरे हिसाब से तो सार्वजनिक करने का ये स्टेज नहीं है, ठीक है। इसमें क्या है कि जब एक तो कि जब तक पूरी जानकारी, पूरा सत्य सामने नहीं आ जाता है तो आप टुकड़े टुकड़े में देने की क्या जरूरत है, ठीक है। आपको अगर जनता के बीच जाना था, अपनी साख बचानी है, आप कहते कि वारदात में एक व्यक्ति पकड़ा गया है, ठीक है, अब हमको तो एसपी साहब का प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो हमको लगता है कि पाँच से छः के बीच में हुआ है शाम को, और एक मीडिया पटना का ही वो करीब तीन बजे ही अपने उसमें वो ब्रेक कर रहा है कि उसका अपराधी का नाम क्या है। ये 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 ये, ये तो स्टाइल है। ये सब चीज़ें क्यों हो रही है? तो इन सब चीज़ों को लेके हम लोगों को थोड़ा संदेह हो रहा है कि कहीं कुछ माने इसको भटकाने की कोशिश तो नहीं की जा रही है। जो पूरा षड्यंत्र है, ठीक है, उसमें कहीं दिशा बदलने की बात तो नहीं हो रही। क्योंकि ये जो मर्डर है ये मतलब कि छोटी मोटी चीज़ नहीं है। छोटी मोटी चीज़ इसलिए नहीं है कि जो mukesh sahani जी हैं वो एक समाज के बहुत बड़े नेता हैं, बिहार के बड़े नेता हैं, राजनेता हैं, ठीक है, देश जान रहा है। और जैसे शहरों में क्या होता है कि शहरों में क्या है कि एनोनिमिटी होती है, अड़ोस पड़ोस में कौन रहता है नहीं मालूम है, लेकिन गांव में तो लोग पुश्त पुश्त दर पुश्त रह रहे हैं। तो गांव में अगर कोई अपराधी किसी के घर में घुसता है तो मैं ये चीज़ को मानने को तैयार नहीं हूँ कि किसी को पता नहीं है कि ये mukesh sahani का घर है, इस घर में mukesh sahani के पिता रहते हैं, वो कोई किराएदार नहीं है कि कहीं से आके बस गए हैं, वो पुश्त दर पुश्त रह रहे हैं। और माने दस कोस की दूरी में हम मिनिमम मत बता रहे हैं कि सबको मालूम है कि mukesh sahani का घर कहाँ है, कौन रहता है, क्या रहा है। अपराधी घुस रहा है तो उसका हिम्मत देखिए कि किस आदमी घुर, भाई सब समझता है ना कि जो जिस आदमी का रसूख है, जिस आदमी की जान पहचान है, जो आदमी अप्रोच कर सकता है पुलिस को, प्रेशराइज कर सकता है कि भाई इस केस को जल्दी से जल्दी वर्कआउट करिए, कड़ी से कड़ी सजा दिलवाइए, तो भी वो हिम्मत कर रहा है। तो इसके पीछे क्या है क्या नहीं है, ठीक है, पुलिस पर हम ये नहीं कहते हैं कि वो सच्चाई तक नहीं पहुंच सकती है, निश्चित रूप से पहुंचेगी, लेकिन पब्लिक में तब आए, तब चीज़ों को बताया जाए जबकि सारी चीज़ें इकट्ठी हो जाए, नहीं तो उतना ही बताए। कुछ चीज़ें जो कि अफसोस वाली है।
एक अंतिम सवाल लेते हैं, चूंकि आप उस परिवार को भी जानते हैं और उस पार्टी के साथ आप राजनीति भी कर रहे हैं, जो चर्चा हर जगह, चूंकि जब तक पुलिस ने कुछ कहा नहीं तब तक सुशासन पर सवाल खड़े हो रहे थे, जब पुलिस ने कह दिया है कि भाई इस व्यक्ति ने इस कारण से हत्या किया, तब से चर्चा होने लगी कि पैसे का मामला है, वो सूद का कारोबार करते थे। तो क्या ऐसा है, सच्चाई है कि सूद पर पैसे लेन देन के कारोबार करते थे वो jitan sahani?
ये किसने कहा? पुलिस जो यही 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 तो हम लोगों को, हम लोगों की परेशानी का परेशानी है कि पुलिस ने परिवार के किसी सदस्य से बात नहीं किया, बातचीत नहीं किया।
बातचीत नहीं हुई।
आप ये बताएं कि मृतक के बारे में सबसे अधिक जानकारी किसको हो सकती?
परिवार को
परिवार को होगी, उनके पत्नी को होगी, उनके पुत्र को होगी, उनके भाई को होगी, भतीजे को होगी, ठीक है। तो पहले तो पूछना चाहिए परिवार के लोगों से कि इनकी दिनचर्या क्या थी, ये कुछ काम करते थे कि नहीं करते थे, इनके खाने पीने का मतलब कि क्या सोर्स था, कहाँ से पैसे आते थे, माने जो सारी चीज़ें हैं। आपने परिवार से तो कुछ पूछा ही नहीं, आपने अड़ोस पड़ोस से पता नहीं कहाँ से क्या जानकारी लाई, ठीक है। हो सकता है किसी आदमी से झगड़ा हो। भाई देखिए, गांव घर में क्या होता है कि शादी ब्याह में जिसके पास पैसा होता है, सबको पता है कि mukesh sahani जी पैसे वाले व्यक्ति हैं, ठीक है, पैसे की कमी नहीं है। तो ये कैसे माना जा सकता है कि पचास हजार और लाख रुपए पर कोई आदमी इस तरह से बेरहमी से मारेगा? प्लस अगर मान लीजिए एक आदमी का झगड़ा है तो चार आदमी मर्डर केस में फंसने क्यों आएंगे?
क्यों आएगा, कोई मतलब नहीं है इसका।
ठीक है, कोई मतलब नहीं बनता है। और शादी ब्याह में लोग पैसे मांगते हैं, ठीक है। तो हम इस चीज़ पे अभी नहीं जाना चाहते हैं, हम पुलिस को पूरा अख्तियार है कि सब चीज़ को जांचे, ठीक है, कि और भी तो चीज़ें हो सकती है। मतलब कि मान लीजिए कि किसी ने पैसा दिया हो कि पहले mukesh sahani जी को वार्निंग देना है कि उनके पिताजी को पहले ख़त्म करो, ठीक है। बहुत सारी पॉसिबिलिटी है किसी भी केस का। हम ये नहीं कहते कि यही बात सच है, हम इन्वेस्टिगेशन नहीं कर रहे हैं, लेकिन बहुत सारा एंगल होता है केस का।
हर संभावना पर बातचीत होना चाहिए।
हाँ, हर संभावना को लॉजिकल एंड तक ले जाइए। एक संभावना पकड़िए, ये एंगल हो सकता है, खत्म कर दीजिए कि नहीं है। दूसरा खत्म कर दीजिए, नहीं है। सबसे बड़ी बात जो हमने कही, चार आदमी पांच आदमी इसमें वारदात में हैं,
पैसे के लेन देन एक ही से बताया जा रहा है,
सबका वर्सन तो सुनिए, बाकी लोग क्या कहते हैं। हो सकता है कि दूसरा आदमी पकड़ा जाए तो कुछ और कहानी कह दे कि को-, कोई और कारण था। कारण तो हमको अभी बोलिए तो हम पचास कारण गिना सकते हैं, ये भी कारण हो सकता है, ये भी कारण हो सकता है। वो जो कागज घूम रहा है उसका क्या ऑथेंटिसिटी है, क्या लीगैलिटी है? वो अजंता के कॉपी पे वो लिखा हुआ है, ठीक है, ना कोई एग्रीमेंट है, ना कोई दस्तावेज है, ना कोई, ना, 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 ना कोई वो हुंडी पे लिखा हुआ है, ना कोई स्टैम्प पेपर पे लिखा हुआ है, ना किसी के दस्तखत हैं, ठीक है। तो पुलिस तसल्ली से जांच करे, ठीक है, और हड़बड़ में हम लोग नहीं चाहते हैं कि केस को खराब करें।
गलत लोग भी ना फंसे।
हाँ, केस को आप सही ढंग से करिए, सही अपराधी को पकड़िए, ठीक है, हम लोगों को कोई परेशानी नहीं है, क्योंकि फाइनल डिसीजन जो होगा वो तो कोर्ट करेगा, कोर्ट में सारी चीज़ें जाएगी। तो हम लोग नहीं चाहते हैं कि आप कुछ ऐसी चीज़ बोल दीजिए जो असत्य हो, बाद में जाके असत्य को ही कई बार ज-, जिद में जो है लोगों को सत्य बनाना पड़ता है। ये स्थिति ना आए। आप तसल्ली से बात करिए, सारे एंगल को देख लीजिए, जो चीज़ का सबूत मिलता है, क्योंकि देखिए कोर्ट बिना सबूत के मीडिया रिपोर्ट पर नहीं जाती है। आपके पास फिजिकल एविडेंस होना चाहिए, आपके पास ओरल एविडेंस होना चाहिए, ठीक है। जब सारा चीज़ कलेक्ट कर लीजिए तब न कंक्लूड करिएगा इस केस को कि भाई ये ये चीज़ें थी। फाइनल प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था, एक को, एक को पकड़ा आपने, कुछ उल्टी सीधी बातें बोल दी, ठीक है। तो इससे हम लोगों को डाउट हुआ और इसलिए हम लोग उच्च अधिकारी को से मिले और हम लोगों ने ये दरखास्त किया उनसे कि वो करें और इन्वेस्टिगेशन को ठीक से किया जाए जिससे कि परिवार को न्याय मिल सके।
परिवार को न्याय मिल सके। बेशक बिहार पुलिस ने अपने तौर तरीके से बातें कह दी हो, लेकिन उस जांच रिपोर्ट पर mukesh sahni, उनके समर्थकों, उनके परिवार के लोगों का संतुष्टि नहीं, और इसीलिए जो है वो कई सीसीटीवी फुटेज जो है वो जारी किया गया है और बताया गया है कि अगर आप कह रहे हैं कि वो दोषी है तो फिर ये लोग रात के इतने बजे इतनी बड़ी संख्या में लाठी लेकर इकट्ठा क्यों हुए हैं, उस पर भी जांच होनी चाहिए, क्योंकि जो बातें कही जा रही है पुलिस की ओर से उसमें सच्चाई नहीं दिख रही है, अब तक विश्वास नहीं हो पा रहा है। BKSingh हैं, पूर्व आईपीएस हैं, एक लंबा अनुभव रहा है, कानून को समझते हैं और इस तरह के कई केसेस अपने ज़िंदगी में इन्होंने देखा है, तो इसलिए मेरे लिए जानना इनसे ज़रूरी था कि ये किस दृष्टिकोण से देखते हैं, क्योंकि ये उस पार्टी से जुड़े हुए हैं, mukesh sahni उनके परिवार को करीब से जानते और समझते हैं। आपकी क्या राय है? आप अपनी राय को कमेंट्स बॉक्स में रखिए। अगर आप मेरे चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।